हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने वीवो वाई 0 2T एंडूइट मॉइल फोन में आप जो हाटिस पोट का नेम आप चेंज कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये हाटिस पोट का नेम सैटिंग जो चेंज करने के बाद ये सैटिंग कैसे काम करेगी आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वालों तो चलिए आप ये वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मॉइल फोन में सैटिंग पेज ओपन कर लिजे अपने फोन में सैटिंग पेज में आपको नीचे and internet इसे आपको select करना है अब इसके अगले page में आपको यह hot spot and theatering का नीची option मिलेगा इसे select करना है इसके अगले page में आपको यह option मिलेगा wifi hot spot इसे select करना है इसके अगले page में आपको यह option मिल जाएगा hot spot name का इसे select करना है यह आपका hot spot name का एक page open होगा इसमें जो भी नाम आपका पहले से लिखा हुआ है, इसे आपको यहाँ से cut कर देना है, ठीक है, अगर दोस्तों आज से पहले अपना यहाँ पर नाम चेंज नहीं किया है ना, तो आपके mobile का model number यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई देगा, ठीक है, तो इसे आपको cut कर देना है, cut करने के बाद आपको यहाँ पर अपना जो है नाम यहाँ पर लिख लेना है, अपना नाम या फिर जो भी आप लिखना चाते हैं, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो है ना, मैं अपना नाम यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है, तो इस तरीके अगर आपके hot spot को search करेगा अपने device में तो उसके device में आपका hot spot name है यह वाला दिखाई देगा जो आपने change किया ठीक है तो यह setting ना इस तरीके से काम करेगी change होने के बाद अब मैं आपको जोने यह hot spot name setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके mobile phone में इसके लिए आपको करना क्या होगा यह जो आपके mobile phone का setting page है इसे इसे आपको फिरόपन करना है starting Page को चलिए हम फिर से open करते है side Department सबसे ओपर यह आपको option मलता है search icon का इसे select करना है, यहाँ पर आपको search bar में type करना है setting का name, hot spot name ठीक है इस तरीके से, तो आपको जो आना नीचे की side option शो हो जाएगा, hot spot name का, जब यह option शो हो जाएगा इसे select करना है, इससे क्या होता है, आपका phone आपको directly setting में लेकर आ जाता है, तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी पता दिया इस setting को ढूंदने का आपके mobile phone में,